तो हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप दोस्तों। आज मैं आपको बताने वाला हूँ कैसे आप अपने Samsung Galaxy में जो उसकी स्टोरेज होती है उसको फ्री कर पाएंगे, मैक्सिमम लेवल तक उसको फ्री कर देंगे ताकि आपका मोबाइल बहुत ही अच्छी चले और आपकी स्टोरेज भी वहां पर फ्री हो जाए, ताकि आपको जो भी अपना नया डेटा करना है वहां पर आप उसका स्टोर कर सके। मतलब कि मैं आपको सिंपल स्टेप में बताने वाला हूँ कि कैसे आप अपने Samsung Galaxy में जो मोबाइल की जो स्टोरेज है उसको ईजिली खाली कर पाएंगे और मैक्सिमम लेवल तक। तो दोस्तों वीडियो को स्किप मत करिएगा, दोस्तों वीडियो को पूरा देखिएगा तो ही आप समझ पाएंगे। चलते हैं आगे। मेरा नाम Sunny है और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA TECH में। तो दोस्तों जैसा कि मैंने बताया, मैं आपको बताने वाला हूँ कैसे आप अपने Samsung Galaxy में स्पेस को फ्री कर पाएंगे, वो भी मैक्सिमम लेवल तक। तो उसके लिए आपको करना क्या होगा, सबसे ले जाना आपको अपने मोबाइल की यहाँ पर सेटिंग पे। मोबाइल की सेटिंग में जाने के बाद यहाँ नीचे की तरफ आएंगे, आपको जाना है यहाँ पर बैटरी एंड डिवाइस केयर वाले ऑप्शन पे। बैटरी एंड डिवाइस वाले केयर ऑप्शन पे जाने के बाद आपको जाना है यहाँ स्टोरेज वाले ऑप्शन पे। दोस्तों स्टोरेज वाले ऑप्शन पे जाने के बाद आप देखेंगे आपको ऐसा यहाँ पर व्यू दिखेगा। जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर मेरे पास नब्बे परसेंट मेरा यहाँ पर मेमोरी यूज है, एक सौ अट्ठाईस जीबी से एक सौ सोलह जीबी मेरे पास यहाँ पर मेमोरी मैंने इसको यूज करके रखा है। और नीचे आपको ब्रीफिंग दी गई है कि आपका कौन कौन सी मेमोरी कितनी कितनी कहाँ का यूज है। लाइक इमेज में मेरे पास three point seven seven five G B, video में मेरे पास forty seven point eight six G B, audio और डॉक्यूमेंट्स या installation file, compressed file, apps, system files, others and सारा कुछ आपको यहाँ पर दिख रहा होगा। तो आप इसको मैक्सिमम लेवल तक कैसे आप इंक्रीज करें, तो सबसे पहले आपको करना क्या है, ये नीचे की तरफ आप देखेंगे आपको रिसाइकिल बिन में दिख रहा है। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं रिसाइकिल बिन में मेरे पास दिख रहा है thirteen point seven three G B मेरे पास रिसाइकिल बिन में पड़ा है। तो सीधे सीधा आपको वहां जाना है। यहाँ जाने के बाद आपको करना क्या है, सब एमपीटी पे क्लिक कर देना। तो सबसे पहले आपको पूरी रिसाइकिल बिन को एमपीटी कर लेना है। ऐसे ही यहाँ गैलरी में जाएंगे, गैलरी में जाने के बाद भी आपको यहाँ पर सबको एमपीटी कर लेना है ताकि आपके पास कोई भी रिसाइकिल बिन में डेटा नहीं रहे। तो रिसाइकिल बिन को कम करने के बाद आप देखेंगे मेरे पास नाइन्टी परसेंट से अब सेवेंटी नाइन परसेंट पे आ चुका है। उसके बाद आपको करना क्या है, नीचे आएंगे, आपको नीचे दिखेगा अनयूज्ड ऐप, मतलब कि जो ऐप आपने यूज ही नहीं करते फिर भी आपके पास ये one point seven G B का आपका डेटा यहाँ पर कंज्यूम करके रखी है। तो आपको उस पर क्लिक करना है। जैसे ही आप उस पर क्लिक करेंगे सारी ऐप्स आपको यहाँ दिख जाएंगी। अगर आपको लगता है कि ये ऐप आप रियल में यूज नहीं करते और बहुत ही वेस्टेज है तो आपको सबको सिलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट करने के बाद आपको उसको अनइंस्टॉल करना है। लाइक मुझे ये वाली ऐप नहीं चाहिए, अब मुझे दो चार जो ऐप्स है लाइक मुझे ये भी नहीं चाहिए, ये भी नहीं चाहिए, ऐसी ऐप जो भी आपको करना है उसको यहाँ अनइंस्टॉल पे क्लिक करें और उसको अनइंस्टॉल कर देंगे। तो इससे भी आपकी कुछ मेमोरी क्लियर कम हो जाएगी, आप बोल सकते हैं मेमोरी आपकी यहाँ पर बढ़ जाएगी, फ्री स्पेस हो जाएगी। ये हो गया। उसके नीचे आएंगे, आपको डुप्लीकेट फाइल मिलेगी कि आपके मोबाइल में डुप्लीकेट फाइलें कितनी है। तो आप यहाँ जैसे ही क्लिक करेंगे तो वो वहां पर आप जैसे यहाँ पर क्लिक करेंगे डुप्लीकेट में आपको यहाँ पर दिख जाएगा। आपको एक एक करके सेलेक्ट कर लेना है और जो भी आपको डुप्लीकेट फाइल है आपको सबको सेलेक्ट कर लेना है और यहाँ से डिलीट मार देंगे तो इससे भी आपकी मैक्सिमम लेवल तक यहाँ पर कम हो जाएगी। तो आपको एक एक करके कर लेना है। मैं उसको थोड़ा स्लो स्लो कर रहा हूँ, आपको एक एक करके उसको कम कर लेना है। और सबसे जरूरी चीज आपको यहाँ पर करना क्या है, जैसे ही आप इमेज पे क्लिक करेंगे इमेज में आपको दिख जाएगी आपके पास कौन कौन सी इमेज है। आपको एक एक इमेज को सिलेक्ट करके उसको डिलीट मार लेना है।
ऐसे ही आप वीडियोस में जाएंगे तो आपको वीडियोस बता देगा कि आपके पास कौन कौन सी वीडियोस कितने ज़्यादा मेमोरी खा रहा है, तो आपको उसको डिलीट कर लेना है। तो मैं अब उसको वीडियो को डिलीट कर लेता हूँ। वीडियो को डिलीट करने के लिए मैं जाता हूँ यहाँ पर गैलरी में या my file में चले जाता हूँ, यहाँ इंटरनेट स्टोर में चला गया। यहाँ मेरे पास काइन मास्टर पे बहुत सारी वीडियो पड़ी है, तो मैं यहाँ काइन मास्टर पे आया, एक्सपोर्ट वाली वीडियो को उठाया और मैंने यहाँ से इसको कर दिया डिलीट। यहाँ से डिलीट करने के बाद मैं बैक आया, यहाँ पर गया, यहाँ रिसाइकिल बिन में गया और मैंने उसको यहाँ से भी कर दिया डिलीट। यहाँ से भी मैंने उसको डिलीट कर दिया। अब डिलीट करने के बाद मैं वापस आ गया हूँ यहाँ पर स्टोरेज में और आप देखेंगे अब मेरे पास यहाँ पर सिक्सटी फोर परसेंट का स्पेस भरा रह गया, मतलब कि अब मेरे पास बहुत ज़्यादा स्पेस खाली हो गया है। और भी अगर आपको वीडियोस देखनी है तो आपको सारी वीडियोस दिख जाएंगी, कौन कौन सी वीडियो पे क्लिक करेंगे तो आपको एक एक वीडियो को वहाँ पर सेलेक्ट कर लेना और उसको डिलीट कर देंगे तो काफ़ी हद तक आपकी मेमोरी यहाँ से फ्री हो जाएगी। उसके बाद नीचे ऑडियो का ऑप्शन आएगा तो ऑडियो क्लिक कर लेना है, ऑडियो डिलीट कर देना है। डॉक्यूमेंट्स में जाएंगे तो आपको सारे डॉक्यूमेंट्स मिल जाएंगे, तो आपको ये सारे डॉक्यूमेंट्स भी सिलेक्ट करके इसको भी डिलीट कर देना है ताकि आपकी मेमोरी यहाँ से भी काफ़ी हद तक बच जाए। लाइक मैं यहाँ पर आ गया हूँ, मैंने सबको सिलेक्ट करा और यहाँ से डिलीट ऑल पे क्लिक कर दिया, तो इससे भी आपकी काफ़ी हद तक मेमोरी यहाँ पर बच जाएगी। ऐसे ही आप यहाँ पर आएंगे कंप्रेस फाइल में, कंप्रेस में क्या है वो कंप्रेस खुल नहीं रहा है। और यहाँ पर सबसे ज़रूरी चीज़ आपको अब करना क्या है, यहाँ ऐप्स वाले ऑप्शन पे जाना है। ऐप्स में जाने के बाद आपको करना क्या है, यहाँ पर जो सर्च का ऑप्शन दिखा है आपको उस पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको करना है उसको ऑल पे क्लिक करके और साइज वाइज से उसको अरेंज कर लेना है। जैसे ही आप साइज वाइज अरेंज करेंगे तो आपको साइज के हिसाब से बता देगा कि गूगल ने आपके कितने एम बी खा रखी है। जैसे कि आपको दिख जाएगा टॉप में seven eighty two M B का मेरे पास इंस्टाग्राम ने खा रखा है, फेसबुक ने मेरे पास sixty six zero five hundred M B खा रखी है, काइन मास्टर ने इतनी ऐप खा रखी है या मौज ने इतनी खा रखी है। आपको करना क्या है, या तो आप इन ऐप को यहाँ से अनइंस्टॉल कर दीजिए या फिर आपको करना क्या है, यहाँ नीचे जाके स्टोरेज पे क्लिक करके इसकी स्टोरेज को क्लियर कर दीजिए, तो ये मेमोरी भी आपकी फ्री हो जाएगी। बट एक चीज़ याद रखिएगा, जैसे ही आप इसको स्टोरेज फ्री करेंगे तो आपका जो जो भी उसमें लॉगिन है डेटा या कोई ड्राफ्ट में जो भी चीज़ पड़ी है सब डिलीट हो जाएगी, तो पहले आप उसका बैकअप ले लें। ऐसे ही आपको यहाँ एक एक करके पूरी मिल जाएगी कौन सी ऐप आपकी कितनी ज़्यादा खा रही है। अब जैसे इंस्टाग्राम पे मैं रील बनाता हूँ तो ड्राफ्ट में पड़ी होंगी तो इसलिए वहाँ पर मेमोरी दिखा रहा है। फेसबुक में कुछ बैकग्राउंड में डेटा चलता है वो होता है, काइन मास्टर और वीडियो एडिट करता हूँ तो उसकी भी कुछ होगी। तो ऐसे ही आपको यहाँ पर एक एक करके देख लेना है। उसके बाद आपको जो लगता है कि वो ज़्यादा खा रहा है, अभी भी देख रहा है बहुत ज़्यादा खा रहा है, तो आपको सीधे सीधे क्लिक करें और उसको अनइंस्टॉल कर दीजिए, तो ये आपकी मेमोरी यहाँ पर खाली हो जाएगी। और जो भी अनयूज्ड आपको ऐप लगते हैं आपको उसको पहले यहाँ से डिलीट कर लेना है, जिससे आपकी वहाँ पर वो बढ़ जाएगी, मेमोरी वहाँ पर बढ़ जाएगी। अब देखेंगे मैंने यहाँ से कम करा तो अब यहाँ पर तिरासी से अब बयासी पॉइंट जी बी पे आ गया है और वो कम हो गया है।
ऐसे करके आपको एक एक चीज़ को डिलीट कर लेना है। जो सिस्टम फाइल है वो सिस्टम फाइल मतलब वो होता है जो आपके मोबाइल में डेटा इंस्टॉल्ड है। डेटा बोले तो ऑपरेटिंग सिस्टम, लाइक मेरे मोबाइल में एंड्रॉइड ट्वेल्व इंस्टॉल है या फिर बोल सकते हैं one U I four point one install है, उसका वो बैकअप होता है या बोल सकते हैं उसकी साइज होती है जो कि इतनी फिक्स होती है, उसको आप डिलीट भी नहीं कर सकते, कोई मॉडिफाई भी नहीं कर सकते। बट ये है कि आप जो ऐप्स डिलीट करते जाएंगे या मोबाइल को फॉर्मेट कर लेंगे एक बार तो वो कम हो जाएगी। बट जैसे जैसे आप उसको यूज़ करेंगे बैकग्राउंड में कुछ फाइलें ऐसी होती हैं जो क्रिएट होती रहती हैं, तो उससे आपके मोबाइल की जो सिस्टम वाली ऐप है वो ऑटोमेटिक सिस्टम वाला डेटा है वो ऑटोमेटिक बढ़ता रहता है। वो जब ही कम होगा जब आप अपने मोबाइल को रीसेट करेंगे, तो रीसेट करने में बैकअप पे पूरा डेटा चले जाता है, तो आपको पहले बैकअप करना रहेगा, उसके बाद इसको रीसेट करेंगे तो आप देखेंगे वहां पर काफी हद तक आपका कुछ जी बी स्पेस कम हो जाएगा, बट उसके लिए आपको रीसेट करना ही पड़ेगा। यहाँ पर आप देखेंगे आपको सबसे जरूरी चीज आपको ये जो दिखा है सिक्योर फोल्डर, आपको इसको भी जाके यहाँ पर डिलीट मार देना है कि सिक्योर फोल्डर में आपके पास क्या पड़ा है, आपको सिक्योर फोल्डर को भी जाके वहां पर डिलीट कर देना है ताकि आपकी मेमोरी काफी हद तक खाली हो सके। तो इस तरह से आप अपने मोबाइल की जो स्पेस है काफी हद तक खाली कर सकते हैं। उम्मीद है कि आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी, तो thank you दोस्तों। मुझे उम्मीद है कि आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई। दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो पसंद है तो प्लीज like जरूर करें। अगर आपको लगता है उसमें मेरी वीडियो कुछ कमी तो मुझे डिसलाइक कर सकते हैं दोस्तों। और अगर आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं इस वीडियो से रिलेटेड या कुछ भी, आप मुझसे डायरेक्टली कमेंट करके पूछ सकते हैं या फिर आप मुझे डायरेक्टली इंस्टाग्राम पे डी एम करके पूछ सकते हैं। और सबसे जरूरी चीज दोस्तों, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज मेरे चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें, ताकि मेरे चैनल की नेक्स्ट वीडियो का अपडेट आपको सबसे पहले मिले। और हो सके तो मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करना भी ना भूलें, इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो thank you दोस्तों।